क्या है दोस्तों वेलकम बेक्ट वेल चैनल लाइट मेट मैं आउगारफ आयोप यौल आ एंज्वाइंग तो दोस्तों आज मैं रिव्यू करूंगा सूरज पंजोली की लिटेस्ट मुवी जिसका नाम है सैटलाइट शंकर दोस्तों यह सूरज पंजोली की तरियर की रिलीज हुई थी तो स्टाट करते हैं मुझे क्या क्या अच्छा लगा पहली चीज जो मुझे अच्छी लगी सूरज पंजोली की एक्टिंग अगर आप इस मुवी को कंपेर करोगे हीरो मूवी से जो की 2015 में रिलीज हुए जैसा कि मैं बता चुका हूं उसमें जो एक्ट बादर पर फाइट होती है या फूरल एक्शन होती है इसमें थोड़ा सा रोमैंस भी दिखाया गया थोड़ी सी अपर फाइट्स भी दिखाये गई है और और कॉमेडी भी है स्मुवी में अब बात कर लेते हैं इस मूवी के नेगटिव की दोस्तों पहली चीज जो मुझे मुझे लगी जैसे कि आपने देखी विए भाइजार उसमें दिखाया जाते हैं जिसके दूरूर लोग उसको फॉलो करने लग जाते हैं और जहां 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 से मुझे लगी इस मूवी का म्यूजिक कुछ खास नहीं और यह मूवी थोड़ा ज्यादा मुझे लगता है कि अर्वी इंटर्टेनिंग फोड़ा से एक्शन इसमें और डालना चीह था जैसे कि आर्मी मैंन चीव मूवी में जो एक्शन और इतना कम दिखाया जाया मुझे से दो सीन होंगे जो एक्शन के है वह और कुछ है यह नहीं वह पर कौमेडिए भी एक-डो सीन की है वह वह भ तो लेकर दो प्रिरंटव लुए और अधर स्टार वह थोड़ी सी कोमेडी फोड़ी एक्षिन होने के लिए थोड़ा सा रोमांस विडियो है को अच्छी झाले निया मिंख अगर आपने चैनल भी तब सब्सक्राइब ने किया तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर और बेल ऐकन भी ट्रेस कर देना ताकि आने वली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए वो भी सबसे पहले और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं हमारी फेस्बुक पे तो हमारा पेज है लाइफ मेट के नाम से उसे आप लाइक कर सकते हो और आप उसे फॉल फॉल एंजोई तो एफुल एंजोई है थीलिक को अपको एफ वाइब市 कर दो पर लेटनल